नमस्कार दोस्तों, trickyguruamitgupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आ गया हूं यूपीएसआई 2017 की ऑनलाइन परीक्षा में पूछे गए 10 ऐसे शानदार रीजनिंग के प्रश्न जिन्हें हम सॉल्व करेंगे बिल्कुल ट्रिकी अप्रोच के साथ। और यह इस सीरीज का अठारहवां वीडियो है, वीडियो है और यूपीएसआई 2017 के जानदार प्रश्न होंगे। और हम देखते हैं इस वीडियो को शुरू करते हैं टॉप 10 प्रश्नों की ये श्रृंखला। तो ये पहला प्रश्न कथन पर्याप्तता से है, यानी एक सवाल पूछा गया है, इस सवाल का उत्तर देने के लिए पहला कथन पर्याप्त है या केवल दूसरा कथन पर्याप्त है या दोनों पर्याप्त हैं या दोनों में से कोई पर्याप्त नहीं है। यहां पर विकल्प मैंने जगह बचाने के लिए हटा दिया है, आपको उत्तर देते समय ये विकल्प दिखेगा। तो सवाल में क्या पूछा है, बताया है कि पी क्यू आर एक लंबी कतार में खड़े हैं, कतार में कितने लोग हैं, यानी टोटल कुल संख्या बताना है। कुल संख्या आपको ज्ञात नहीं करना है, लेकिन बताना है कि कुल संख्या ज्ञात करने के लिए हमें दोनों में से किन कथनों की जरूरत पड़ेगी। तो मोटा मोटी एक आइडिया लगाइए कि पी क्यू आर है, तो इसमें केवल जानकारी दिया पी का और क्यू का, और बस इतना ही बताया है कि पी के पीछे दो लोग हैं, यानी कि एक लोग दो लोग, यानी इसके बाद यहां पे अब कोई नहीं है, रास्ता बंद है। पी के पीछे, तो पीछे हम लोग इसको मान रहे हैं और आगे इसको माने हैं, आगे हम लोग इसे मान रहे हैं अपने समझने के लिए और पीछे हम लोग इसे माने हैं अपने समझने के लिए। तो इन दोनों ही जगहों पे अब इसके इधर अब कोई नहीं होगा, पी के पीछे केवल दो लोग हैं और क्यू कतार के बीच में, तो इतनी जानकारी से तो बताया नहीं जा सकता कि टोटल कितने लोग हैं। तो इतना कंफर्म है कि कम से कम ये तो आंसर कभी नहीं होगा कि केवल पहला कथन पर्याप्त हो या केवल दूसरा कथन पर्याप्त हो, दोनों मिला के ही उत्तर दिया जा सकता है या हो सकता है कि न दिया जाए। मोटा मोटी एक कॉमन सेंस आप लगा सकते हैं। तो अब इसमें हम लोग दूसरा कथन जोड़ते हैं और क्यू को कह रहा है कि कतार के बीच में है, ऐसा भी होना चाहिए। क्यू और आर के बीच में केवल तीन व्यक्ति हैं, क्यू और आर के बीच में तीन व्यक्ति हैं केवल, और कह रहा है कि केवल चार व्यक्ति आर के पीछे हैं, यानी आर के पीछे भी केवल चार ही लोग हैं। जैसे पी के पीछे दो लोग हैं तो आर के पीछे चार लोग हैं, तो ये भी एकदम कंफर्म लाइन है। ऐसे प्रश्नों में जो एकदम कंफर्म हो, जिसको आसानी से बनाया जा सकता है, जिसमें कोई कंफ्यूजन ना हो, उसे ही सबसे पहले बनाना चाहिए ताकि बाकी बातें उसके हिसाब से सेट हो सके। तो कह रहा है कि केवल चार ही व्यक्ति आर के पीछे हैं, यानी आर ऐसे जगह पर रख दिया जाए कि इसके पीछे केवल चार ही लोग होना चाहिए, तो तीन लोग हैं यानी कि एक लोग और होंगे इसके पीछे।
यानी एक दो और ये एक तीन और ये चार, यानी कि चार लोग आर के पीछे अब हो गए और पी के पीछे दो लोग। अब अब जो जो बचा है क्यू के एकदम बीच में रखना है। और ये भी कह रहा है कि क्यू और आर के बीच में केवल तीन लोग हैं। क्यू और आर के बीच में, यानी ये आर है और ये इधर अगर हम लोग क्यू को लिखें तो इसके बीच में कितने लोग हैं? क्यू और आर के बीच में केवल तीन लोग, यानी एक दो तीन लोग हैं, तीन लोग हैं। और ये भी बोल रहा था कि क्यू एकदम बीच में है, तो क्यू के इस साइड में कितने लोग हैं? ये कहना है कि ये है जो है इसके बाकी लोग ये सबसे बीच में रहना चाहिए। इधर कितने लोग हैं? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, यानी इसके इधर भी कितने लोग होंगे? तो आठ लोग होंगे। तो अब आराम से टोटल संख्या बताया जा सकता है कि क्यू के इधर आठ लोग और क्यू के इधर आठ लोग, तो आठ आठ सोलह और एक खुद क्यू, तो टोटल कितने हो गए? सत्रह लोग। वैसे बताना नहीं है, लेकिन ये हमें पता चल गया कि दोनों अगर कथनों को मिला दिया जाए तो ये बताया जा सकता है कि पंक्ति में कुल संख्या कितनी है, कितने लोग हैं। तो इसलिए हमारा आंसर हो जाता है विकल्प देखिए, विकल्प हमारा सी हो जाएगा। दोनों कथन एक और दो में दिए गए तथ्य मिलकर सवाल का जवाब देने के लिए पर्याप्त है। अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग। अगला प्रश्न दिशा परीक्षण का है। तो राजीव जो है पश्चिम दिशा में चलना शुरू करता है, तो कहीं पे हम लोग बना लेते हैं, जैसे हमने यहाँ पे बना लिया, ये राजीव है, पश्चिम दिशा दिशा इधर है तो पश्चिम दिशा की तरफ चलना शुरू करता है और कितना चलाना है तो शुरू कर दिया, और काफी की दुकान देखी और काफी पीने के बाद, यानी यहां पे मान लीजिए काफी की दुकान है, काफी की दुकान है, यहीं पे इसने काफी पिया। अब ये दूरी यहां से यहां तक कितनी भी हो सकती है इसमें, क्योंकि दिया नहीं गया है। काफी पीने के बाद वह उसी दिशा में, यानी कि पश्चिम में जा रहा है तो पश्चिम में ही तीस मीटर चला, जिस दिशा में जा रहा था उसी दिशा में। यहां से यहां तक की दिशा नहीं पता है, लेकिन यहां से यहां ये दे रहा है कि ये तीस मीटर चला, ये तीस मीटर हो गया। फिर दाईं ओर मुड़ा और बीस मीटर, तो दाईं ओर का मतलब क्लॉकवाइज, और बीस तो तीस इतना है यहां से यहां तक, तो बीस इससे थोड़ा सा कम चला दीजिए, बीस मीटर चला। और बीस मीटर चलने के बाद फिर वह दाईं ओर मुड़ा और तीस मीटर चला, दाईं ओर यानी कि क्लॉकवाइज मुड़ा और तीस मीटर, तो यहां से लेकर यहां तक ये तीस मीटर है, तो यहां से यहां फिर ये तीस मीटर एकदम करेक्ट यहीं पे आके रुक जाएगा। और खिलौने की दुकान पर पहुंच जाए, यानी यहीं पे खिलौने की दुकान है, तो अब पूछ रहा है कि काफी की दुकान के संदर्भ में, तो यहां पर याद रखिएगा जिस शब्द के आगे संदर्भ में या से लिखा रहे वहीं पर प्लस का निशान बनाकर देखना होता है कि अगला नाम यानी कि दुकान किस दिशा में। तो काफी की दुकान के संदर्भ में, तो काफी की दुकान ये है, तो यहीं पे प्लस की कल्पना करके यहीं पे हम देखेंगे कि अगला नाम यानी कि खिलौने की दुकान किस दिशा में है, तो खिलौने की दुकान दुकान है यहां से उत्तर दिशा में, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है सी। बिल्कुल आसान प्रश्न है। अगला प्रश्न है रक्त संबंध का, कोडेड ब्लड रिलेशन। तो ऐसे प्रश्नों को आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। कभी-कभी ट्रिक हमारा काम करता है कि हम लोग विकल्प देखकर भी पीढ़ी के हिसाब से और स्त्रीलिंग पुल्लिंग के हिसाब से विकल्प काट सकते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें सभी विकल्पों को चेक करना होता है। सभी का मतलब अगर आपका भाग्य अच्छा रहा तो पहले से ही आंसर आ जाएगा या दूसरे से आ जाएगा, लेकिन कितना ही भाग्य आपका खराब रहेगा तीन से ज्यादा विकल्प आपको चेक नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि अगर तीन विकल्प अगर आपके गलत निकले तो चौथा बिना चेक किए ही आप सही कर सकते हैं, अगर आपने ध्यान से चेक किया होगा तीनों विकल्पों को तब। तो हम लोग यहां पे इसको सॉल्व करते हैं। तो पहला अनुसार इसमें क्या दिया हुआ है, ये सब कुछ जानकारी दिया है, और लास्ट में पूछ रहा है कि भी जो है, वी जो है डब्लू की नानी है, यही बताना है कि ऐसा किस विकल्प से सिद्ध होगा। वी जो है नानी है यानी कि माइनस है किसकी, तो डब्लू की। तो डब्लू की नानी का मतलब डब्लू की डब्लू की कोई ना कोई माता होगी और उसी माता की ये माता होगी, तब जाके यहां पे ये इसको नानी बोल सकती है, क्योंकि माता की माता को नानी कहते हैं। तो डब्लू की ये माता, अब इसका कुछ भी नाम होगा, नाम से नहीं मतलब एक्स वाई जेड कुछ भी नाम होगा, तो डब्लू की ये माता और माता की माता, इसलिए ये हो गई डब्लू की भी नानी हो गई। <coughs> तो ऐसा ही चित्र किससे बनेगा या किस विकल्प से सिद्ध होगा, तो हम लोग ऊपर चेक करेंगे। तो दो दो को हम लोग सॉल्व करते हैं। वी और एट द रेट यू लिखा है, तो ऊपर जाके हम लोग चेक करेंगे एट द रेट का मतलब क्या है। तो यहां पर देखेंगे तो P at the rate Q का मतलब है पी क्यू की मां है, यानी कि यहां पर V at the rate U लिखा है तो भी यू की मां है, इसका मतलब हुआ वी जो है यू की यू की मां है, भी जो है यू की मां है, ऐसा चित्र बन गया। अब पिछला एक और अगला एक लेके हम लोग फिर सॉल्व करेंगे। यू और ये वाला जो चिन्ह है लोप वाला चिन्ह, तो यू और इसके चिन्ह का मतलब क्या है, पी क्यू का मतलब है पी क्यू का भाई है, यानी कि यू जेड का यू जो है जेड का भाई है, यू भाई है किसका, जेड का, तो भाई को हम लोग अगल बगल लिखते हैं। अब यहां पर स्टार लिखा हुआ है तो पिछला एक और अगला एक लेके स्टार का मतलब पहले हम लोग ऊपर चेक कर लेते हैं। स्टार का मतलब है पी क्यू का पति है, यानी कि जेड डब्ल्यू का पति है, तो जेड पति है किसका, डब्ल्यू का। तो यहां पर ये इसके पति है, यानी ये पत्नी है, ये इसके पति हैं और ये पति के भाई हैं और भाई की ये माँ, यानी भाई की माँ यानी इनकी भी माँ है, यानी इनके पति की ये माँ है। तो पति की माँ को क्या कहते हैं, तो सास कहते हैं। तो यहां पर हमें डब्ल्यू को भी को डब्ल्यू की नानी बनाना था, लेकिन यहां पर ये सास बन गई, इसलिए हमारा आंसर ए गलत होगा। लेकिन यहां पर रुकिए, ध्यान ये देने वाली बात है कि आपको ये सोचकर समय नुकसान नहीं करना कि डब्ल्यू जेड के पति हैं और ये पति की माता है यानी क्या है तो सास है, ये सब नहीं सोचना है। बस आप इतना ही समझ लीजिए कि डब्ल्यू से पीढ़ी के हिसाब से, पीढ़ी ट्रिक, पीढ़ी ट्रिक के बारे में जो मैं अभी जिक्र कर रहा था, इसका मतलब यही है कि यहां पे हमने देखा डब्ल्यू से भी कितने पीढ़ी ऊपर है, तो एक पीढ़ी ये और यहां से आया एक पीढ़ी और, यानी कि टोटल दो पीढ़ी ऊपर है, दो पीढ़ी ऊपर है। तो जब दो पीढ़ी ऊपर है तो यहां पे डब्ल्यू भी से यहां पर एक ही पीढ़ी ऊपर है, तो हमें चेक करके समय नुकसान करने की जरूरत नहीं कि क्या लगेगा, बस हम समझ गए कि यहां पर हमारा आंसर दो पीढ़ी ऊपर से आने वाला है। हमारा आंसर जो है हमारा आंसर जो यहां पर दो पीढ़ी से आने वाला है, जबकि यहां पर एक ही पीढ़ी बस डब्ल्यू से भी बना था, तो हमें समझ जाना था कि ये हमारा आंसर नहीं होगा। अब क्या लगेगा ये सोचने में समय नुकसान नहीं करना है। तो हमारा ए आंसर होगा, हम लोग बी चेक करते हैं, भी और प्रतिशत यू, तो इसका मतलब हम लोग ऊपर जाके देखेंगे तो भी प्रतिशत यू का मतलब है पत्नी। और थोड़ा सा दिमाग खोल के रखिएगा ताकि एक बार देख लें भी प्रतिशत यू का मतलब पत्नी है तो याद रह जाए, ताकि बार बार एक ही चीज को दोबारा ना देखना पड़े, थोड़ा दिमाग खुला रखेंगे। भी प्रतिशत यू का मतलब है भी जो है पत्नी है यानी माइनस है, किसकी, तो यू की। पति पत्नी को हम लोग ऐसे ही दर्शाते हैं, यानी ये पति है। अब पिछला एक अगला एक बराबर का क्या मतलब है, तो P बराबर Q का अर्थ है P Q का पिता है, यानी कि U Z का, U जो है Z का क्या है, पिता है, यानी एक पीढ़ी ऊपर हमने बना दिया। अब ये लोप चिन्ह का क्या मतलब है, Z और W, तो हमने बनाया था इसका, इसका मतलब है P Q का भाई है, यानी कि Z, Z W का भाई है, Z जो है भाई है यानी प्लस है किसका, W का। तो यहां भी देखिए V और W में सिर्फ एक पीढ़ी का अंतर, केवल ऊंचाई कितनी है V में और W में तो एक पीढ़ी का, जबकि हमारे यहाँ W से भी दो पीढ़ी ऊपर है, यानी हमें पता चल गया कि हमें इससे भी आंसर नहीं मिला, हमारा भाग्य खराब है, दूसरे से भी आंसर नहीं मिला, तीसरा चेक करना पड़ा।
तो भी प्रतिशत यू, इसी माध्यम से आप सीखिए कि कैसे प्रश्न को सॉल्व किया जाता है। तो प्रतिशत का मतलब ऊपर हमने देखा था पत्नी, यानी कि भी क्या है, तो पत्नी है किसकी, अगले अक्षर की, यानी कि ये पति है। बराबर का मतलब हमने ऊपर देखा था पिता था, तो हमें याद कर लेना चाहिए एक बार में। तो यू पिता है जेड का, यू पिता है किसका, <coughs> जेड का, यानी एक पीढ़ी ऊपर है। अब यहां पे फिर प्रतिशत आ गया, यानी कि जेड पत्नी है डब्ल्यू की, जेड पत्नी है यानी कि माइनस है किसकी, तो डब्ल्यू की, यानी ये पति है। पति पत्नी को हम लोग ऐसे दर्शाते हैं, आप शुरू से वीडियो मेरे देख रहे होंगे रक्त संबंध के सीरीज के, रक्त संबंध पर मैंने पूरा सीरीज बनाया है, वो इशारा वाला प्रश्न हो या तीर वाला प्रश्न हो या अनेकों ट्रिक मैंने रक्त संबंध के ऊपर बनाया है और इस पर पूरा प्लेलिस्ट है। आप चाहें तो रक्त संबंध के प्लेलिस्ट से सारे वीडियो देख लेंगे तो रक्त संबंध के किसी प्रश्न को गलत नहीं करेंगे। तो अब यहां पे ये बन गया और फिर डब्ल्यू से और भी के बीच में एक ही पीढ़ी का अंतर है, तो क्या लगेगा डब्ल्यू का भी ये सोचने में समय नहीं लगाना, हमें समझ जाना है कि आंसर भी नहीं होगा। तो अगर आपने तीन विकल्प ध्यान से चेक किया, अगर आपका भाग एकदम खराब है, तीन विकल्प चेक किया और उसमें से आंसर नहीं मिला, यानी ए बी में और सी में आंसर नहीं है, तो चौथा बिना देखे आप टिक कर सकते हैं कि यही हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन अगर आपको डर है कि कहीं मैंने ए बी और सी में कुछ गलती तो कर नहीं दिया है, तो आप चाहें तो श्योर होने के लिए इसको भी चेक कर सकते हैं। लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि आप ध्यान से चेक करेंगे और डी को चेक करने की जरूरत आपको परीक्षा में न पड़े, <coughs> नहीं तो ये प्रश्न बहुत लेंदी हो जाएगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग विकल्प देखकर भी आंसर बताते हैं। तो यहां पर एट द रेट का मतलब क्या है, तो यहां पर देखिए कहा गया P, P at the rate Q का अर्थ है पी क्यू की मां है। तो हम लोग इसको भी वैसे तो आंसर यही होना चाहिए, लेकिन इसको हम लोग चेक कर रहे हैं। तो वी जो है मां है, यानी एक पीढ़ी ऊपर है, किसकी, तो अगले अक्षर की, यानी यू की। पिछला अगला प्रतिशत का मतलब पत्नी, तो यू पत्नी है किसकी, तो अगले अक्षर यानी जेड की। अब बराबर का मतलब हमने अभी सॉल्व किया था, बराबर का मतलब है पिता, यानी जेड पिता है किसके, तो डब्ल्यू के। तो देखिए ये इसके पिता है और ये इनकी पत्नी है, तो पिता की पत्नी को डब्ल्यू क्या कहेगा, तो माता कहेगा, और माता की ये माता है एक पीढ़ी ऊपर, यानी कि ये नानी सिद्ध हो गई। अब देखिए दो पीढ़ी ऊपर भी है <coughs> और नानी सिद्ध भी हो गई, तो इसलिए हमारा आंसर हो जाता है डी। अगला प्रश्न कुछ सॉल्व करने वाला और पेन चलाने वाला नहीं है, ऐसा ही प्रश्न अच्छा लगता है जिसमें ना कुछ पेन चलाना रहे, बस दिमाग ही चलाना रहे। तो इस प्रश्न में कुछ पेन नहीं चलाना, सिर्फ दिमाग चलाना है। क्या है प्रश्न, क्या लॉटरी टिकटों को भारत में कानूनी बनाया जाना चाहिए, यानी उसको मान्यता दे देना चाहिए कि लॉटरी आराम से बिके, मान्यता देना चाहिए? तो तर्क एक में हाँ, यानी कि मान्यता देना चाहिए। कारण क्या बता रहा है, भारत सरकार को लॉटरी टिकट की बिक्री पर टैक्स लगाकर बड़ी रकम कमा सकती है, यानी कि लॉटरी पर जो टैक्स लगेगा इससे सरकार को लाभ होगा।
तो ये तर्क बिल्कुल मजबूत है, प्रबल है। <coughs> आप ये नहीं कह सकते कि लॉटरी से किसी गरीब को नुकसान होगा या कोई व्यक्ति अपना धन खो देगा, हार जाएगा, जुआ खेलने के समान है। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि अगर उसको बुरा कहेंगे तब तो शराब और सिगरेट भी प्रतिबंधित होना चाहिए, क्योंकि शराब और सिगरेट से तो पूरा शरीर जो कि करोड़ों का है वो शरीर खत्म हो जा रहा है, उस पर सरकार प्रतिबंध नहीं लगा रही है। तो जुआ से या या लॉटरी से तो केवल धन ही जाएगा, धन जाएगा तो दोबारा मिल सकता है, लेकिन शरीर चला जाएगा तो दोबारा कैसे मिलेगा? यानी कि जब शरीर को सरकार ताक पे रखकर सिगरेट दारू बेच सकती है तो लॉटरी भी बेचा जा सकता है। तो पहला तर्क तार्किक है, क्योंकि भारत में भारत सरकार लॉटरी टिकट की बिक्री पर टैक्स लाकर बड़ी रकम कमा सकती है। वैसे भी चोरी छिपे लोग जुआ खेलते ही हैं। अब दूसरा तर्क है नहीं, नहीं का मतलब लॉटरी टिकट को भारत में कानूनी नहीं बनाया जाना चाहिए। समाज के गरीब वर्ग से संबंधित लोग लॉटरी टिकट पर अपनी पूरी कमाई खर्च कर देंगे। तो जनता के परिप्रेक्ष्य से देखा जाए तो ये भी जो तर्क है वो प्रबल है, क्योंकि जनता के परिप्रेक्ष्य से देखेंगे तो हाँ इससे घर तबाह हो जाएंगे, और सरकार की नजर से देखेंगे तो दूसरा वाला तर्क भी प्रबल है। यानी कि दोनों ही तर्क अपने अपने जगह पे प्रबल है, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है सी, दोनों ही तर्क मजबूत है। अगला प्रश्न नॉन वर्बल रीजनिंग का है और इसमें आपको अलग छांटना है। ध्यान से देखिए और अलग छांटिए। वीडियो को यहीं पे रोक दीजिएगा और खुद से उत्तर देने का प्रयास कर लीजिए। कम से कम अपने आप को अधिक से अधिक एक मिनट दीजिए, उसके बाद वीडियो को आगे बढ़ाइए। तो देखिए इसका उत्तर ये है, तरीका ये है कि यहां पर देखिए कितनी संख्या है, एक दो तीन चार पांच छह सात, और इसमें बिंदु कितने हैं तो एक दो तीन चार पांच छह सात, यानी कि सात सात बराबर है। अब इसमें एक दो तीन चार पांच छह, बिंदु कितने, एक दो तीन चार पांच छह बिंदु भी हैं। अब इसमें रेखाएं एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, बिंदु एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, बिंदु भी आठ, यानी बराबर बराबर है। इसमें एक दो तीन चार पांच और इसमें एक दो तीन चार पांच छह, पांच रेखाएं और छह बिंदु हो गए, इसलिए हमारा आंसर हो गया डी। अगला प्रश्न फिर आ गया ऐसा जिसमें आपको पेन नहीं चलाना पड़ेगा, सिर्फ दिमाग चलाना पड़ेगा। पेन चलाने से ज्यादा अच्छा है दिमाग चलाना। क्या रेलवे को अपनी बुनियादी ढांचा, यानी कि एकदम जमीनी जरूरत जो है, ऐसो आराम नहीं, बुनियादी चीजें की बात हो रही है, बुनियादी ढांचे में सुधार करना चाहिए। तो कौन ऐसा व्यक्ति होगा जो बोलेगा कि नहीं रेलवे को बुनियादी ढांचे में सुधार नहीं करना चाहिए? जरूर करना चाहिए, कोई भी चीज में सुधार करना अच्छा ही होता है, और भी खास तौर से बुनियादी ढांचा जो कि एकदम आवश्यक है, फंडामेंटल है।
तो तर्क क्या कर रहा है कि हाँ, यानी सही बात है, बुनियादी ढांचे में विकास सुधार करना चाहिए। तर्क क्या कर रहा है कि हाँ, यह अधिक यात्रियों को आकर्षित करेगा। तो सही बात है, रेलवे अगर अपने बुनियादी ढांचे में वृद्धि करेगा तो जो लोग बस से यात्रा करते हैं या अन्य साधनों से यात्रा करते हैं वो ट्रेन से ज्यादा यात्राएं करने लगेंगे, यानी इसको वरीयता देने लगेंगे, यात्री ज्यादा आकर्षित होंगे। तो सही है बिल्कुल, तर्क ये मजबूत है, यानी मजबूत तर्क से इस पाली में दो प्रश्न है कम से कम। दूसरा कारण नहीं, यानी बुनियादी जो जो रेलवे का बुनियादी ढांचा उसमें सुधार मत करिए। बात तो गलत कर रहा है लेकिन तर्क देखा जाता है, बात गलत भी कहने के बावजूद अगर तर्क अच्छा है, इससे किसी को लाभ है तो वो तर्क प्रबल हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि यह टिकट किराए में वृद्धि करेगा, तो सुनने में तो एक बार के लिए सही लग रहा है कि हाँ, ये टिकट किराए में अगर सरकार बुनियादी ढांचे में वृद्धि करेगी तो किराया बढ़ा देगी, लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि बुनियादी ढा-, बुनियादी ढांचा में सुधार करेगी तभी सरकार किराया, किराए में वृद्धि करेगी। बिना बुनियादी ढांचे में सुधार किए भी लोग किराया समय समय पर हर साल बढ़ाते ही जाते हैं लोग। तो बुनियादी ढांचे में वृद्धि करे या विकास करे या ना करे, किराया तो बढ़ेगा ही। तो ये इसमें वैसे भी कथन में ये पता नहीं चला कि किराया बढ़ेगा कि नहीं। आप किराए की बात की बात क्यों सोचने लगे, फिलहाल ये सोचिए कि सुधार किया जाए कि नहीं, और सुधार होने के बाद अगर किराया थोड़ा सा बढ़ भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर आपको सुविधा मिल रही है तो सुविधा के बदले थोड़ा सा शुल्क बढ़ाकर दिया जा सकता है। तो दो यहाँ पर ये दूसरा वाला तर्क प्रभावी नहीं है जो कि इसको बुनियादी ढांचे में वृद्धि करने से, सुधार करने से रोक रहा है। यानी केवल पहला तर्क इसमें मजबूत है, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है बी। केवल तर्क एक मजबूत है। अब अगला प्रश्न है न्याय वाक्य का। तो हम लोग चित्र बना लेते हैं फटाफट। सभी कथक कथकली है, सभी कथक जो है क्या है, कथकली है, कोई दिक्कत नहीं है, है तो है। कोई कथकली कुचिपुड़ी नहीं है, इससे बस याद दिलाने के लिए मैं लिख रहा हूं, कोई कथकली कुचिपुड़ी नहीं है। <coughs> यानी कथकली से कुचिपुड़ी हमेशा ये वाला जो है हमेशा दूर रहेगा, कोई निकटता इनके बीच नहीं रहेगी। सभी कुचिपुड़ी कोलट्टम है, सभी कुचिपुड़ी जो है क्या है, कोलट्टम है। तो देखिए कुचिपुड़ी से, इस कुचिपुड़ी से जिसको मैंने ये काला कर दिया, इस कुचिपुड़ी से ये कथकली काला वाला दूर रहेगा जिसको मैं गाढ़ा कर रहा हूं, लेकिन ये जो है कोलट्टम जो है इसका भाग हो भी सकता है, यानी कि दो एक और चित्र बनेगा।
ये तो ऐसे रहेगा कथक, और ये हो गया कथकली। और एक चित्र ऐसा बन सकता है, को, कोलट्टम जो है, कोलट्टम इतना भी हो सकता है, इतना भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, यानी इनमें से कुछ भी कोलट्टम हो गया, क्योंकि कोलट्टम और कथक के बारे में कोई संबंध बताया ही नहीं गया है, तो कुछ भी संभव है। जिसके बारे में कुछ बताया ही नहीं गया उसके लिए तो सब कुछ संभव है। तो यहां भी कोलट्टम हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, इसको पूरा घेर भी सकता है। फिर फिलहाल हम लोग समझने के लिए कम से कम एक बना ले रहे हैं। तो यहां पर हम लोग कोलट्टम को अगर ऐसे घेर लिया जाए, देखिए कुचिपुड़ी से कथकली दूर रहेगा, कथकली से इसको हम लोग दूरी बना दें कुचिपुड़ी को, किससे कौन दूर रहेगा, तो इसको दर्शाने के लिए मैं रेड कर दूं, ये रेड वाला जो है रेड वाले से दूर रहेगा, लेकिन कोलट्टम जो है ऐसे भी हो सकता है, यहां पे इसको काट दे, और मैंने बताया था कि ये ऐसे भी हो सकता है। इसको सिद्ध करने के लिए आप चाहें तो कथन को फिर से पढ़िए, देखिए कोई दिक्कत आ रहा है इसमें। सभी कथक कथकली ये सही है, सभी कथक कथकली ये सही है। दूसरा, कोई कथकली कुचिपुड़ी नहीं है, तो देखिए कथकली यहां पर है और कुचिपुड़ी यहां है, दोनों में दूरी है, देखिए यहां पे दूरी है दोनों में, तो ये भी सही हो गया। सभी कुचिपुड़ी कोलट्टम है, तो सभी कुचिपुड़ी और ये कोलट्टम बाहर इसके है, तो ये भी सही है, यानी कि किसी को कोई दिक्कत नहीं। तो अब निष्कर्ष पढ़ा जा सकता है, निष्कर्ष वही सही होगा जो दोनों निष्कर्षों में चित्रों में सही होगा। तो सभी कथक कोलट्टम हो एक संभावना है, सभी कथक कोलट्टम है तो नहीं है, इसमें तो कह रहा है कि कोई कथक कोलट्टम नहीं, यानी कि कोई कथक कोलट्टम नहीं है। ये कह रहा कि सभी कथक कोलट्टम हो जाए ऐसी कोई संभावना है कि नहीं, संभावना तो हाँ, ऐसी एक संभावना तो जरूर है। देखिए कथक कोलट्टम के अंतर्गत आ गया है, ये कथक भीतर है और कोलट्टम बाहर है, यानी कि ऐसा हो सकता है, हंड्रेड परसेंट नहीं, संभावना है, वो भले ही एक परसेंट हो दो परसेंट हो, लेकिन ऐसा संभावना है कि कथक कोलट्टम है। जैसे मैं बात करूं कि ए का ए बी के मामा है, बी सी के चाचा है, डी ई के पिता है, लेकिन डी का अब एफ के बारे में मैं बताया ही नहीं कि एफ क्या है किससे, तो एफ किसी के भी कुछ भी हो सकते हैं और हो सकता है इनमें से किसी के भी कुछ ना हो, तो यानी संभावना लेकिन बोल रहा है तो संभावना तो है ही एक, तो यानी ये वाला निष्कर्ष है। दूसरा, कोई कथक कोलट्टम नहीं है, कोई कथक इसमें कोई कथक कोलट्टम नहीं है, सही है, लेकिन इसमें <coughs> कोई कथक कोलट्टम नहीं है, इसमें गलत हो जा रहा है, इसलिए गलत सही बराबर गलत हो जाएगा, यानी केवल पहला निष्कर्ष सही है, यानी हमारा आंसर हो गया बी, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है।
असंगत पहचानना है, अलग छांटना है। ध्यान से देखिए, वीडियो को रोक दीजिए। ये भी ऐसा प्रश्न है जिसे बताने में आपको अच्छा लगेगा, ये भी एक जानदार प्रश्न है। इस जानदार प्रश्न को बताइए, वीडियो को रोक दीजिए। देखिए मैं इसका हल बता रहा हूं, क्योंकि मैं रुकूंगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा। मैं नहीं चाहता कि वीडियो दो दो घंटा तीन तीन घंटा का बने, और ये भी नहीं चाहता हूं कि वीडियो में ज्यादा बकबक करूं। मैं देखता हूं कुछ वीडियो में आधा घंटा एक घंटा, तो आधा घंटा एक घंटे की वीडियो है तो आधा घंटा तो उसमें तो बकबक अगर एडिट कर दिया जाए तो आधा घंटा तो उसमें बकबक निकलेगा, जो पढ़ाई से दूर दूर का रिलेशन नहीं होगा। तो मैं ऐसा लंबा वीडियो नहीं बनाना चाहता। तो यहां पर देखिए ए और ई में कितना अंतर है, पढ़ कर भी देख सकते हैं, या तो अगर आपको वर्णमाला क्रम याद है तो ई है पांच नंबर पे, ए है एक नंबर पे, पांच में से एक निकालेंगे चार का अंतर। यू है इक्कीस नंबर पर और वाई है पांच पच्चीस नंबर पर, तो यू ऐसे भी जोड़ सकते हैं, यू है तो वी डब्ल्यू एक्स वाई, कितना अंतर हो गया, यहां से यहां भी चार का अंतर। अब बी में देखिए ए और डी का अंतर, तो पढ़ के भी देख सकते, जोड़ के भी देख सकते हैं, घटा के डी में से चार में से एक निकाल देंगे तो तीन, या ए है तो बी सी डी तीन आ जाएगा। और एन और पी में कितना अंतर है, तो जहां से चलते हैं उसको छोड़ के जहां पहुंचते हैं उसको लेकर हमेशा ये नियम याद रखिए। एन है तो एन को छोड़ के ओ पी, यानी यहां दो का अंतर है। एन है तो ओ पी दो का अंतर, ए है तो बी सी डी तीन का अंतर है। अब इसमें देखते हैं एन है तो ओ पी दो का अंतर, टी है तो यू भी दो का अंतर, यहां है तो एफ है तो जी एच आई जे के पांच का अंतर, टी है तो टी को छोड़ के U V W X Y, यानी यहां पांच का अंतर। तो आपको अब समझ में आ रहा होगा यहाँ पे दोनों में बराबर बराबर अंतर है, चार चार का, इसमें भी दोनों में बराबर बराबर दो दो का अंतर है, इसमें बराबर बराबर पांच पांच का अंतर है दोनों, लेकिन इसमें इधर तीन का और इधर दो का, यानी यही हमारा आंसर हो जाता है। आंसर हो गया विकल्प बी। अब इसमें फिर से आपको असंगत बताना है कौन सी संख्या असंगत है। तो आप ऐसे प्रश्नों में ज्यादा देखेंगे वर्ग घन के आधार पे, सम विषम के आधार पे, भाज्य अभाज्य के आधार पे, या कभी-कभी इन सभी संख्याओं को जोड़ के हो सकता है कि इसका दस अंतर है, इसका भी दस, जो इसका दस योगफल है, इसका दस, इसका दस, एक का बारह आ जाए तो वो आंसर हो जाएगा, या इसका तेईस, इसका तेईस, इसका तेईस, किसी का ग्यारह आ जाए तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। और कई तरीकों से भी, अन्य तरीकों से भी हमारा आंसर होता है। इस प्रश्न को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा आसानी से कि ये संख्या, ये संख्या और ये संख्या, ये सभी की सभी संख्याएं क्या है, तो अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या का मतलब जो संख्या केवल एक से या एक से और स्वयं से विभाजित हो और किसी से विभाजित नहीं, तो उसे हम अभाज्य संख्या कहते हैं। बाकी तीन सौ इकहत्तर जो है वो सात से विभाजित हो जाएगा, यानी ये अभाज्य संख्या नहीं है। इस आधार पर हमारा आंसर हो जाता है डी।
अब वेन आरेख से संबंधित प्रश्न है, इसमें पूछा जा रहा है कि कांस्य, रजत और मिश्र धातु। रजत का मतलब होता है चांदी। तो देखिए ये हो गया आपका कांस्य, क्योंकि कांस्य जो है वो मिश्र धातु है, सभी कांस्य मिश्र धातु है। और ये जो है वो आपका हो जाएगा रजत यानी कि चांदी। हमारा आंसर हो जाएगा ए। तो दोस्तों आज का ये छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यूपीएसआई के लिए ऐसे ट्रिकी वीडियो मैं समय समय पर आपके लिए लाता रहूंगा। धन्यवाद दोस्तों।